प्लीज सब्सक्राइब में चानल हनी स्प्यूटी एंड हेल और साइड पे बेल आइकान को आप प्रेस करने से मेरी सार लेटेस्ट वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दे से मिल जाती हैं तो इसके लिए बेल सीम्बल को जिरूर क्लिक कीजिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ बालों को रिग्रोध करने का एक असान गरेलुन उसका इस वीडियो में आप नों को शेड़ करने वाली हूँ बालों को रिग्रोध करना है तो हम कःके तीमें और जैटना हो जाते हैं तो आज मैं आपको natural तरके सी अपना बालं को कैसे regrowth करना है इस वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ और ये वीडियो highly requested वीडियो है क्योंकि काफी सार रिव्योस मुझे request किया है बालं को regrowth कैसे करना काफी सार लोंको sides पे hair fall होता है और forehead पूरा bald head हो जाते हैं बाल जो है जादा जड़ता है तूटता है और dandruff भी हो जाते है इन सभी के लिए न मैं आपको इस वीडियो में best solution दिखाने वाली हूँ आप अच्छे result के लिए वीडियो को completely starting से इंड तक देखिए इस वीडियो में आप लोगों को कुछ tips भी share करोंगी और इस नूसके के साथी साथ आप उस tips को भी follow up करोगी आपका बाल जो है कभी नई जड़िंगे तूटना भी कम होगा scalp भी clean रहता है dandruff का problem भी नहीं रहोगा और साथी बाल भी regrowth जल्दी से जल्दी हो जाएंगे चलिए friends वीडियो को देखते हैं और वीडियो को देखने के पहले अगर आप लोग को भी कोई भी requested वीडियो हो ताकि हो skin related, hair related makeup के बारे में और product review ताकि इस कोई भी related वीडियो हो आपका related वीडियो को नीचे comment box में comment कीजी आपका comment पढ़के मैं आपका वीडियो 2-3 इनके अंदर बना देती हूँ आपका requested वीडियो के अंदर आप लोगा नाम भी mention करती हूँ इसके लिए आप हमेशा मेरा चानल को follow up कीजी है मैं जब भी नया वीडियो upload करती हूँ आप उस वीडियो को completely देखिए और उस वीडियो को आपका friends के साथ share भी कीजी और उस वीडियो को like और share जरूर करें तब ही मुझे पता चुलता है आप लोग मेरा चानल को follow up कर रहे हूँ बालों को regrowth करने के लिए हमें लेना चाहिए red onion red onion को grinder में दाल के मैं already juice बना चुकी हूँ 3-6 red onion juice एड़ कर रहे हूँ onion grind करने के बाद onion दोड देर के बाद रंग change होता है इसलिए onion करेंगे इस तरह चेंज हुआ है इसके बाद इसमें हमें एड़ करना है glycerine इसके बाद हमें इसमें एड़ करना है 2-6 ग्लीजरीन एड़ करके एड़ करके एड़ जूस में अच्छे से mix करना है क्योंकि glycerine अपना बालों को growth को बढ़ा देती है और ग्लीजरीन अपने स्किन के लिए इने बालों को hair growth को promote करने में बद्द करता है अगर आपको बाल रेग्रोध करना चाहते हो तो जिरूर इस onion juice और ग्लीजरीन mix करके बालों के उपर इस्तामाल कीजिए इससे बाल बहुत अच्छाँ सब्क होने लगें और इसके बाद इसमें अच्य हमें आड करना है एक चमच बादम आड की टेल कि बादम की तेल में nutrients, proteins, vitamins रहता हैं यह अपना बालं को strong बना देती है almond बालं को thickness को तीक्ली grow करने देती है बालं को thickness बड़ा देती है इसलिए मैं बादम की तेल इस्तमाल कर चुकी हूँ आप इसमें कमपलसरी बादम की तेल इस्तमाल कीजिए इस अब इंग्रेंट को अचासा मीक्स करना है आप देख सकते जिए सोलीशन तैयार हो गया है इक कौसे इस्तमाल करना मैं बताऊंगी इसको आप कॉटन की मदर से इस सोलीशन को अपले करने clean cotton लीजिए इस सोलीशन में इस तरहां डिप कीजिए आपके बाल जहां जहां जड़ रहा है उस एरिया पे इस solution को अपले कीजिए अपले करके आदे गंटे तक छोड़ दीजिए आदे गंटे के बाल आपका बालों को किसी भी आपके पसंद की शाम्पू से बालों को वाश कीजिए ऐसा इसको हाफते में दो बाल ट्राइ कीजिए ऐसा एक मैने तक करके देखिए बाल जो है ग्रो होने लगेंगे क्योंकि रेड ओनियन से बाल बहुत जल्द से बढ़ेगा और बाल भी स्ट्रॉंग और मोटे होंगे इन उसका हर हेर टाइप के लिए सूटेबुल है यह 100% एफेक्ट विजल देती है आपके बालों को आप जरूर ट्राइ कीजिए फिर मिलती मैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई प्लीज सब्सक्राइब में चानल हानी स्प्यूटी एंड हैल और साइड पर बेल आइकान को आप प्रेस करने से मेरी सारे लेटेस वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दी से मिल जाती है तो इसके लिए बेल सिम्बल को जरूर क्लिक कीजिए